किसानवाणी कार्यक्रम में आज को अपनो साप्ताहिक क्रम है हेलो किसानवाणी। हमारे किसान श्रोता भैया आज के दिन बिल्कुल तैयार रहत हैं अपनी खेती किसानी से जुड़ी समस्याओं के समाधान के लाने। अपने स्टूडियो में आप किसान श्रोता भैया हरों की समस्याओं के समाधान के लाने विशेषज्ञ पधारत हैं। आज के अपने कार्यक्रम में डॉक्टर देवेंद्र प्यासी जी पधार चुके हैं। आप वैज्ञानिक हैं, क्षेत्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र सागर में। डॉक्टर साहब, आपको हमारे स्टूडियो में खूब ही खूब स्वागत है और हमारे किसान श्रोता भैया हरें बिल्कुल तैयार बैठे हैं आगामी बोनी से जुड़ी जानकारी और किसानी में उनकी का समस्याएं हैं उनके समाधान की लाने। तो जानत हैं हमारे किसान श्रोता भैया हरों की कौन कौन सी ये समय की समस्याएं हैं, कौन कौन सी जानकारी भी अपने कार्यक्रम में प्राप्त करो चाहत हैं। जी हैं आज के कार्यक्रम के हमारे पहले किसान श्रोता भैया। हेलो, बिल्कुल सही जगह फोन लगो और स्वागत कर रहे हैं अपने हेलो किसानवाणी कार्यक्रम में आपको।
Akashwani Sagar. हम चित्तर सिंह आचार्य बोल रहे ग्राम गुगरा कला से।
चित्तर भैया, किसानी में का चल रहा हो?
मूंग कट रही सर।
चलो, तो का समस्या अपने कार्यक्रम में आज लेके आए आप?
समस्या जा है सर, जो हरी फलिया है मूंग की, उसमें झिंगरा लग रहा है।
हाँ, फलिया जो हरीरी है तैयार हो रही है, वो में झींगा लग रहा हो कहा नो?
हाँ, झींग और कतर रहा है। दवाई को कौन सो माने छिड़काव करे अब?
यदि आपकी फलियां पूरी तरह से बन गई हैं और फलियों में बीज जो है सुडौल और स्पष्ट हैं, तो यदि नुकसान ज्यादा नहीं दिख रहा है तो नए तरीके से जो है कीटनाशक का इस्तेमाल करना उचित नहीं है। फिर भी यदि आपको लगता है कि ये बढ़ सकता है तो कोई भी जो है कीटनाशक है आप उसका प्रयोग कर सकते हैं, जिससे कि इससे जो है राहत मिले।
जी, निश्चित रूप से चित्तर भैया तक बहुत उपयोगी जानकारी पहुंची। हेलो, स्वागत कर रहे हैं आपको कार्यक्रम हेलो किसानवाणी में।
हेलो। हाँ सर, हम बहादुरपुर सागर जिले राहतगढ़ तहसील से बोल रहे हैं सर, महेश राय।
बहादुरपुर से महेश भैया बोल रहे, कहा नहीं राहतगढ़ ब्लॉक से।
जी जी।
का समस्या चल रही किसानी में?
किसानी में सर तो अभी तो क्या कुछ नहीं चल रही सर, पानी वगैरह है नहीं, मूंग अथी सर फरी नहीं है तो गायें भैंस चरा गई सर।
तो अब का विचार बनाओ है, का तैयारी है?
अब तैयारी सर क्या है, सोयाबीन लगाएंगे सर।
हाँ।
क्या जानना चाह रहे सर कि हम अभी हमने सर पुलाव करवाया था, पुलाव के बाद अभी परसों बखन्नी करवा दी सर, बखन्नी उसके ऊपर पुलाव के।
हाँ। हाँ।
अब सर सोयाबीन नहीं आपसे जानना चाहते हैं कि कौन सा बीज लगाएं सर। अब यहाँ पर एक साल भी नहीं हुआ, दो साल से हमारे यहाँ सोयाबीन हो नहीं है सर।
बिल्कुल महेश भैया, बहुत बढ़िया सवाल आपने करो है, खासतौर पे इस समय को जो महत्वपूर्ण सवाल है, विषय है किसानी में कि आगामी सोयाबीन की फसल बोनी में आप उन्नत बीज कौन सो लगाने हैं, जाब जानो चाहत हो और कैसी का तैयारी करने हैं।
जी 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 जी।
सोयाबीन की उन्नत किस्मों में पंचानवे साठ आज भी बहुत ज्यादा लोकप्रिय है। इसके अलावा उसी अवध की जो है बीस डैश चौंतीस ये प्रजाति है जो पचासी दिन के अंदर जो है पककर तैयार हो जाती है। इसके अलावा बीस उनतीस, बीस अंठानवे, बीस उनहत्तर ये सब जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय की जो है किस्में हैं। तो आप बीस उनहत्तर, बीस अंठानवे, बीस एक सौ सोलह और एनआरसी सीरीज की जो है एनआरसी छियासी, आरबीएस दो हजार एक डैश चार, आरबीएस दो हजार एक डैश अठारह, आरबीएस दो हजार ग्यारह डैश पैंतीस, एनआरसी एक सौ बयालीस, एनआरसी एक सौ अड़तीस, ये जो है सभी प्रजातियां मध्य प्रदेश के लिए अनुशंसित है। तो आप इनका बीज प्राप्त करके इनकी प्रजातियों की उपलब्धता को सुनिश्चित करके आप निश्चित रूप से सोयाबीन की खेती करें।
जी, आपको फोन हमारे कार्यक्रम में प्राप्त भव, बहुत बहुत धन्यवाद महेश भैया।
जी जी।
ये बीच में हमारे किसान श्रोता भैया लाइन पे हैं। हेलो।
हैलो किसानवाणी,
बिल्कुल सही जगह फोन लगू आपको और स्वागत कर रहे कार्यक्रम में।
राम राम।
राम राम भैया, अपनो परिचय दे दो पहले।
राहुल सोनी बोल रहे हैं, बीना जिला सागर मध्य प्रदेश से।
सुना भैया, किसानी की समस्याओं से संबंधित कार्यक्रम है अपनो हैलो किसानवाणी।
अब परमल के बारे में जानना है।
परमल लगाओ चाहत हो।
किचन गार्डन लगाए हैं।
चलो तो आपको जानकारी अपने स्टूडियो में पधारे डॉक्टर देवेंद्र प्यासी जी से आपको प्राप्त हो रही है।
परवल के लिए जो है सैपलिंग का प्रयोग किया जाता है, मतलब आपको उस परवल से ही कटिंग के रूप में परवल लगाया जाता है।
हाँ हाँ।
तो आपको किसान से ही जो है उसकी कटिंग प्राप्त करनी होगी और फिर उसको लाके जो है नमी युक्त वातावरण से लाके और फिर उसको लगानी पड़ेगी।
बीज बीज। हेलो सर, हेलो।
तो परवल की खेती की प्रक्रिया इसी प्रकार है।
चलो बीज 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 से नहीं होगा सर।
बीज से जो है थोड़ा सा मुश्किल लगता है, सैपलिंग के माध्यम से बहुत आसानी से परवल की खेती की जा सकती है। किचन गार्डन में आप जो अपने घरेलू आवश्यकता की सब्जियां हैं उन सभी सब्जियों की खेती कर सकते हैं किचन गार्डन में। जैसे आलू भटा ये है आपका, मेथी पालक जो पत्तेदार सब्जी हैं, टमाटर है, छोटी बेलदार सब्जी, लौकी है, कुम्हड़ा है, इन सभी की आप खेती कर सकते हो।
टमाटर या छोटी बेलदार सब्जियां भी जी।
यदि आपको जैसे खीरा है, शिमला मिर्च है, ऐसी कुछ है तो उसके लिए थोड़ा सा अगर आप शेड बना लेते हैं और शेड के माध्यम से जो है इनकी पौध है उसको तैयार करते हैं पहले और फिर पौध का रोपण करते हैं। और अगर आप उसको पॉलीथीन बिछा लेते हैं उठी सैया में तो वो ज्यादा बेहतर होता है और उससे खरपतवार का नियंत्रण आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। साथ ही साथ आप पोषक तत्वों का प्रबंधन भी बहुत आसानी से कर सकते हैं।
ये बीच में हमारे किसान श्रोता भैया लाइन पे हैं।
हेलो, बिल्कुल सही जगह फोन लगो, आपको स्वागत कर रहे कार्यक्रम में।
किसानवाणी। सर हम ग्राम खजांची बेलपोस्ट के समय जिला दमोह से अनंतराम कुशवाहा बोल रहे सर।
अनंत भैया सुनाओ, का चल रहा हो किसानी में?
सर आपका है वो कुछ भी करे पानी तो नहीं है, लेकिन अदरक की खेती करना थोड़ी सी आप बाद में थोड़ा कभी खाद बीज अच्छा सा बीज बता, थोड़ा सा बीज रखो है घर को।
अच्छा, अदरक बोबो चाहत हो और बीज आपके पास मौजूद है?
जी सर।
जहाँ तक अदरक का प्रश्न है, बीज आपके पास उपलब्ध है, उस बीज की अच्छी तरह से आप छटाई करें।
जी सर।
छटाई करने के बाद जो है उसको उपचारित करना बहुत महत्वपूर्ण होगा। जो अपना फफूंद नाशक है, बहुत विभिन्न प्रकार के फफूंद नाशक अपने को उपलब्ध हैं, उनसे आप अच्छी तरह से बड़ा टब ले लीजिएगा, बड़ा प्लास्टिक का बर्तन ले लीजिएगा और उस पर अच्छी तरह से जैसे आप आलू को उपचारित करते हैं उसी प्रकार आप अदरक को भली भांति जो है फफूंद नाशक दवाई से उपचारित करेंगे, क्योंकि जमीन के नीचे की फसल है, इसमें जो है सड़न रोग बहुत तेजी से फैलता है। तो यदि आपने अच्छा फफूंद नाशक का इस्तेमाल किया है तो उससे आपको इन सब बीमारियों से, जो अदरक की बीमारियां हैं, उनसे राहत मिलती है। और इसके बाद आपको एक आध स्प्रे और करने पड़ेंगे फफूंद नाशक के, जिससे आपको की फसल जो है बेहतर होती है।
जी डॉक्टर साहब, एक के अलावा जो है अपनी चर्चा चल रही थी कि आगामी बोनी में किसान भैया को कौन समय पे बोनी करो चाहिए?
और बहुत बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है। अभी तो मानसून अपना आया नहीं है, पंद्रह के आसपास पहली बारिश की उम्मीद अपन कर सकते हैं कि पंद्रह जून के आसपास पहली बारिश आएगी। इस बात का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है कि कम से कम सौ मिलीमीटर बारिश हो जाए। अपनी जो मुख्य फसल है सागर जिले की, उसमें सोयाबीन, मक्का, धान का भी रकबा जो है काफी तेजी से बढ़ता हुआ दिख रहा है, मूंग, उड़द और तिलहनी फसलों की बात करें तो रामतिल और तिल, ये मुख्य फसल हमारे खरीफ की हैं, जिनको हमारे किसान भाई को जो है फसल विविधताकरण का उपयोग करते हुए लगानी चाहिए। कहने का मतलब ये है कि यदि आपके पास दस एकड़ की जमीन है तो निश्चित रूप से आप आठ एकड़ में अपनी मुख्य फसल लें, पर दो एकड़ में आप फसल का विविधीकरण जरूर करें, जिससे जो है कि अधिक लागत की फसल के साथ साथ कम लागत की फसल भी आपके पास होना चाहिए, जिससे दोनों के बीच सामंजस्य बनाते हुए आप अपने जो प्रबंधन है फसलों का उसको पूरा कर सकें। अब बात करते हैं कि आपको इनपुट कौन कौन से ऐसे आदान हैं जो आपके पास होने चाहिए। तो पहला आपके पास बीज होना चाहिए। बीज आपके पास प्रमाणित श्रेणी या आधार श्रेणी का बीज उपलब्ध है, नहीं है तो आप पिछले साल का जो उत्पादन है उसको बीज के रूप में प्रयोग कर सकते हैं।
बशर्ते आप उसकी अच्छी से साफ सफाई कर लें, अच्छे से उसकी ग्रेडिंग कर लें, ठीक है, और स्पष्ट जो है सुडौल बीजों का चयन करें। महत्वपूर्ण बीज नहीं है, वर्तमान परिवेश में बीज की कमी देखी जा रही है, इसलिए किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि जो उनके पास उपलब्ध बीज है उसका प्रयोग वो पहले तो अंकुरण परीक्षण अनिवार्य रूप से करें, और चाहे मूंग, उड़द, सोयाबीन कोई भी दलहनी फसल हो उसमें अंकुरण जो है सत्तर प्रतिशत से अधिक होना चाहिए, तब आप उसका जो संस्तुत जो डोज है, जैसे सोयाबीन में अगर उस सोयाबीन के बीज जैसे पंचानवे साठ है या कि बीस चौंतीस है या बीस अंठानवे या बीस एक सौ सोलह है या बीस चौरानवे है, ये सभी नई प्रजातियां हैं और इनके बीज का जो सौ दानों का वजन है वो तेरह ग्राम से अधिक होता है। कम से कम आपको अस्सी किलो बीज जो है प्रति हेक्टेयर, मतलब ढाई एकड़ में आपको अस्सी किलो बीज इस्तेमाल करना चाहिए। प्राय यह देखा गया है किसान भाई जो है बीज बहुत ज्यादा डालते हैं और पौधे से पौधे और कतार से कतार के बीच में दूरी जो है वो कम हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप इतनी सघनता हो जाती है और पौधों को क्योंकि हवा नहीं लगती है तो कीट और बीमारियों का प्रकोप बहुत तेजी से बढ़ता है। अतः किसान भाइयों को जो कतार से कतार की दूरी है वो कम से कम तीस सेंटीमीटर, यदि आप कर सके तो पैंतालीस सेंटीमीटर में आप सोयाबीन उगा के देखें, मेड़ एवं नाली पद्धति के माध्यम से उगा के देखें, उससे आपको बहुत लाभ होगा।
दूरी जी।
दूसरा जो है तीस किलो एकड़ से अधिक बीज आप ना डालें, उससे क्या होगा कि पौधे से पौधे की दूरी और कतार से कतार की दूरी आपकी अच्छी रहेगी। साथ ही साथ आप पूरे पौधों को वॉच कर सकते हैं, आप अच्छी तरीके से उन्हें देख सकते हैं और शस्य क्रियाएं करने में भी आपको आसानी होती है। ठीक है, दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि बीज उपचार। बीज उपचार में आपको एक नियम है बीज उपचार का, वो है F I R. F I R कहते हैं उसको हम याद करने के हिसाब से। एफ का मतलब, पहला जो एफ है उसका मतलब होता है फफूंदनाशक, दूसरा जो आई है उसका मतलब होता है इंसेक्टिसाइड या कीटनाशक, और तीसरा आर है उसका मतलब जो है राइजोबियम है।
जी। हाँ जी। राइजोबियम जी।
तो पहले आप बीज को उपचारित करेंगे, ढाई से तीन ग्राम आप कोई भी फफूंदनाशक जो आपको थायरम, बेवेस्टिन, कैप्टान, बहुत सारे फफूंदनाशक उपलब्ध हैं, आप उनका प्रयोग करके उसे अच्छी तरह जो है पाउडर को पहले बिखेर दें पक्के फर्श पे बीज के ऊपर और पानी का किंछा मार के अच्छी तरह से हाथ से लगाएं। इस बात का ध्यान रखें कि पानी कहीं ज्यादा ना हो जाए, छिलका उतरने ना पाए। इस बात का ध्यान रखते हुए आप बीज उपचार करेंगे, दो तीन चार मिनट का इंतजार करेंगे और इसके बाद जो है कीटनाशक का प्रयोग करेंगे। क्लोरोपाइरीफास, इमिडाक्लोप्रिड आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, थायोमिथाक्साम का भी प्रयोग कर सकते हैं। ये सभी अच्छे कीटनाशक हैं जो है सफेद मक्खी को भी रोकते हैं, जिससे येलो मोज़ेक जो बीमारी होती है, पत्तियों को पीला पड़ने वाली जो बीमारी होती, उससे रोकथाम देने में ये सहायक है। और इसके बाद जो नंबर आता है, फिर आप पांच मिनट का इंतजार करें और इसके बाद जो है राइजोबियम पीएसबी इनका प्रयोग करें। राइजोबियम बहुत महत्वपूर्ण है। जो वातावरण में उपस्थित नाइट्रोजन है उसको ये जो है आपके पौधे की जड़ों में जो है उसका स्थिरीकरण कर देता है, उसको बांध देता है। और यही कारण है कि आप जो है यूरिया का प्रयोग दलहनी फसलों की खेती में और सोयाबीन में बहुत कम करते हैं, तो आवश्यकता भी नहीं है। जो वातावरण में उपलब्ध नाइट्रोजन है उसको राइजोबियम से यदि आपने बीज उपचार किया है तो वो उसे अच्छी तरह से बांध देता है और पौधे को उपलब्ध होती रहती है। लगातार विगत कई सालों से हम डीएपी का प्रयोग करते हैं। डीएपी में डाई अमोनियम फास्फेट कहते हैं, इसमें 18 परसेंट नाइट्रोजन और 46 परसेंट जो है फास्फोरस हो। लगातार इसका प्रयोग किए जाने से जो फास्फोरस है वो हमारी मिट्टी में एक्यूमुलेट हो गया है, वो बंध गया है। यही कारण है कि पहले हमारी मिट्टी आज से पंद्रह साल दस साल पहले जो है मिट्टी भुरभुरी होती थी, अब जो है ढेला बनते हैं बड़े बड़े, कॉम्पैक्ट हो गई है। और पहले हम बैलों के माध्यम से बहुत आसानी से अपने खेत की जुताई कर लेते थे, पर आज पचास हार्स पावर साठ हार्स पावर का ट्रैक्टर भी जो है उस जुताई करने में पूरी तरह से सक्षम नहीं होता, उसको बहुत ताकत लगती। कारण यह है कि फास्फोरस हमारी जमीन में एक्यूमुलेट हो गया है, बहुत अंदर तक चला गया है, और जिसके कारण जो पोर हैं हमारे, जो मिट्टी के कणों के बीच में जो हवा होती है वो खत्म हो गई। उसके लिए आवश्यकता है कि हम बढ़िया रोटावेटर चला के अपनी मिट्टी को महीन कर लें और इसके बाद जो है हम जो बीज उपचार में पीएसबी का अनिवार्य रूप से प्रयोग करें। साथ ही साथ जब हम गोबर की खाद में वैल्यू एडिशन या मूल्य संवर्धन करते हैं, उसमें राइजोबियम, पीएसबी, स्यूडोमोनास, मेटाराइजम इस तरीके के जो फफूंदनाशक और बैक्टीरिया है जो हमारी मिट्टी की गुणवत्ता को बढ़ाने में, उसमें पोषक तत्वों की उपलब्धता को सुनिश्चित करने में बहुत ही लाभकारी हैं। और यदि हम इनका प्रयोग करते हैं तो निश्चित रूप से हमारी जो फसल की जड़ें हैं वो नीचे तक जाती हैं और नीचे तक जल एवं भोज्य पदार्थ का अवशोषण होता है और यह पूरा प्रक्रिया जो है हमारी जो फसल है उसकी उत्पादकता को बढ़ाने में बहुत हद तक सहायक है।
जी डॉक्टर साहब, अपने क्षेत्र में ज्यादातर किसान भैया हैं विगत 10-12 साल से सोयाबीन में जो नुकसान हो रहा है वो लेके खासे चिंतित रहते हैं और ढेर सारे किसान भैया हैं सोयाबीन के संगे इस समय और कौन कौन सी फसलें भी बोनी में ले सकते हैं, एक ही जानकारी भी चाहते हैं, तो ये बारे में का सलाह है?
सोयाबीन निश्चित रूप से विगत जो है पाँच छह सालों में जो वातावरण में जो प्राकृतिक रूप से परिवर्तन होते हैं, कभी पानी का पंद्रह से बीस दिन तक नहीं आना, साथ ही एक साथ बहुत ज्यादा पानी आ जाना, जिसके कारण जो है राइजोक्टोनिया बीमारी या जड़ सड़न जो रोग जो है वो बहुत हद तक हमारी फसल को प्रभावित करता है।
जी। सड़न लोग जी।
हमने शुरुआत में ही आपको बताया था कि कुछ विकल्पीय फसलों के रूप में भी हमें काम करने की आवश्यकता है। मक्का और ज्वार बाजरा का भी प्रयोग करने की आवश्यकता है। मूंग उड़द का भी दलहनी फसलों में ले सकते हैं। तिलहनी फसलों की बात करें तो तिल और रामतिल का भी जो है खरीफ में बहुत अच्छी खेती हो सकती है। मक्का बहुत अच्छा विकल्प के रूप में वर्तमान में उपयोगी साबित हुआ है। हमारे प्रदेश के साथ साथ सागर जिले में भी मक्के की बड़े पैमाने पर खेती हो रही है। धान भी एक अच्छे विकल्प में है। धान की यदि आप सीधी बिजाई के माध्यम से धान की खेती करते हैं, जैसे कि आप गेहूं, हम गेहूं बोते हैं, उसमें डायरेक्ट सीडिंग करते हैं, सीधी बिजाई के माध्यम से बीज उपचार के बाद हम जो है थोड़ा सा समय लेके अच्छी तरह से बीज को, उपचारित बीज को अच्छी तरह से सूख जाने दें और इसके बाद जो है हम उसकी यदि बोनी करते हैं। बोनी हमेशा जो है डबल पेटी सीड ड्रिल के माध्यम से करें, मतलब बीज और खाद को कभी भी एक साथ जो है ना बोएं, उसका बहुत ही प्रतिकूल प्रभाव हमारे अंकुरण में पड़ता है। खाद जो है नीचे होना चाहिए और बीज हमेशा हमारा ऊपर होना चाहिए, लेकिन एक साथ अगर दोनों को मिला के बोते हैं तो वो साथ ही साथ जाता है। इसका अंकुरण पे बहुत ही सीधा प्रभाव पड़ता है। हमारा जो मूलांकुर है, जो हमारा अंकुरित हुआ है बीज, वो जो है डैमेज हो जाता है या मर जाता है। यदि हम डबल पेटी सीड ड्रिल के माध्यम से खाद को गहराई में डालते हैं और बीज को उथलेपन में डालते हैं तो निश्चित रूप से हमें अंकुरण भी अच्छा प्राप्त होता है, साथ ही साथ पोषण तत्वों का प्रबंधन भी बहुत अच्छा प्राप्त होता है। तो मैं उम्मीद करता हूं किसान भाई इसको ध्यान रखेंगे और अपनी जो खेती है उसको इस तरीके से बेहतर करें।
ये बीच में हमारे किसान श्रोता भैया लाइन पे हैं।
हेलो,
स्वागत है भैया आपको हैलो किसानवाणी कार्यक्रम में।
भैया नमस्कार जी।
नमस्कार भैया, अपनो परिचय दे दो।
हाँ, हम बोल रहे हैं बंटी पुरवार।
बंटी भैया कहाँ से बोल रहे?
हम सागर से बोल रहे हैं, सदर बाजार से।
सागर से। सागर सदर बाजार।
हमारा हाँ,
बताओ भैया, का समस्या ले आए किसानी से जुड़ी भाई?
अरे हमें अपन छोटो सा बगीचा लगा है अपन अपने उम्र छत पे, तो गुलाब के फूल की सही किस्म की जो उन्नत होत है, तो वो कैसे करो जाए?
हाँ। हाँ। अच्छा, माने आप अपनी जगह पे बगीचा लगाए हो, बागवानी कर रहे हो, फूलों की खेती में, फूलों की खेती में।
बागवानी कर फूलों की खेती अपने अपने घर के हिसाब से।
हाँ हाँ, तो गुलाब की किस्में जानो चाहत हो आप?
आओ
चलो, आपको जानकारी प्राप्त हो रही है, सुनो ध्यान से।
देखिए, आपने कुछ गुलाब तो लगाए होंगे और जो बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिन्होंने गुलाब की खेती को व्यावसायिक रूप से इस्तेमाल किया है और गुलाब की कटिंग लगती है।
हाँ, लगे हैं सफेद गुलाब और हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
ठीक है, तो जो आपको उन्नत किस्मों के गुलाब, जिस रंग का फूल आप पसंद करते हो, जैसे पीला गुलाब है, इस समय सफेद गुलाब है, पिंक कलर का गुलाब है, लाल गहरे जो है सुर्ख रंग का गुलाब है, जो भी गुलाब है उसकी कटिंग आप प्राप्त करें।
हाँ। हाँ।
उसमें कटिंग काटने के तुरंत बाद जो है उसमें जहां से आपने कटिंग की है उसमें गोबर लगा दें और फिर उसको अच्छे से पॉलीथीन में नमी युक्त वातावरण में आप ले आए और गुलाब की खेती करें।
अच्छा।
ठीक है बंटी भैया,
अच्छा जी, धन्यवाद।
अच्छा, एक चीज और महत्वपूर्ण था जो बताना आवश्यक था कि आप धान में प्रजातियों का चयन कैसे करें।
बहुत बहुत धन्यवाद जी।
जहां पर जैसे सागर है, अपना जिला है, अपने जिले में जो सितंबर 15 सितंबर के बाद जो है पानी की व्यवस्था आ जाए तो बहुत अच्छा है, लेकिन पानी जो है रुक जाता है। तो हमें ऐसी प्रजातियों का चुनाव करने की आवश्यकता है जो कम दिन की हो। 110 दिन में फसल पक के तैयार हो जाती है। यदि हम उस प्रजातियों की बात करें तो पूसा 1509 बहुत अच्छी जो है किस्म है, कम अवधि की है, बासमती की है। पूसा 1692 भी बहुत अच्छी है और एमटीयू दस दस, एमटीयू दस दस, एमटीयू ग्यारह पैंतीस, ये अच्छी प्रजातियां हैं जो कम दिन की है और इनका प्रयोग किया जा सकता है। दूसरा, यदि हमारे पास पानी देने की सुविधा है और हम पानी दे सकते हैं तो पूसा बासमती की पूसा ग्यारह इक्कीस, पूसा सत्रह उन्नीस जो है PB one, PB six, PB जो है सत्रह अठारह, और इसके अलावा बिना बासमती की बात करें अन्य प्रजातियों की तो I R चौसठ, एम टी यू दस दस, जे आर की जवाहर धान करके है दो सौ छह और जवाहर धान इक्यासी, ये प्रजातियां जो है 115 से 120 दिन में जो है तैयार होती हैं और 50 से 55 कुंटल उपज देने में सक्षम है। इनका बीज विश्वविद्यालय में प्रजनक बीज बड़ी मात्रा में उपलब्ध है। यदि किसान भाइयों को चाहिए तो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय में जाके आप इसका बीज जो है उपलब्ध है और उसको ले सकते हैं।
संपर्क कर सकते जी।
इसके अलावा इम्प्रूव्ड चिन्नौर, चिन्नौर का बहुत प्रचलित चिन्नौर है, जीरा शंकर है, विष्णु भोग है, काली मूछ है, काला नमक है, ये सब इतनी पुरानी प्रजातियां हैं, परंपरागत रूप से बहुत ही पॉपुलर हुई हैं। उन पुरानी प्रजातियों को सुधार करके हमारे वैज्ञानिकों ने विश्वविद्यालय के अथक मेहनत से नयापन दिया है। इसमें जो गिरने की समस्या थी, जैसे अपना गेहूं में सी तीन सौ छह है, वो अगर उसको दो पानी दे दो तो गिर जाता है। ऐसी समस्या यहाँ पे गिरने की समस्या को हमने रोका है, उसकी ऊंचाई को थोड़ा सा कम किया है और उत्पादन को बढ़ाया है। तो इस तरीके से हमारे पास वर्तमान में इम्प्रूव्ड चिन्नौर, जे आर बी वन और जो है इम्प्रूव्ड जीरा संकर, विष्णुभोग, काली मूछ, इम्प्रूव्ड चिन्नौर, काला नमक, ये सभी प्रजातियां हैं जिनकी जो है व्यावसायिक दृष्टिकोण से भी बहुत अच्छा किसानों को पैसा दे सकते हैं यदि हम चावल बना के उसका विपणन करते हैं। साथ ही साथ घर में खाने के हिसाब से भी इन प्रजातियों का बीज जो है उपलब्ध है। इसके अलावा यदि पोहा की हम बात करें कि जिसकी कमर्शियल वैल्यू व्यावसायिक दृष्टिकोण से जो प्रजातियां जो है बहुत अच्छी हों, जैसे अपना क्रांति है, महामाया है। क्रांति पोहा में सबसे ज्यादा उपयोग की जाती है और जितना भी पोहा पूरे देश में बनता है वो क्रांति प्रजाति से बनता है। तो क्रांति की भी बहुत अच्छी कमर्शियल वैल्यू है और कम से कम अन्य प्रजातियों की तुलना में दो तीन सौ रुपए जो है प्रति क्विंटल के हिसाब से ज्यादा जो है मूल्य मिलता है किसानों को। तो किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि जो है इन प्रजातियों का चयन करें। दूसरा, यदि अन्य किस्मों की बात करें जैसे सोयाबीन है, मैं अभी प्रजातियों पे ज्यादा बात फोकस करना चाहूंगा क्योंकि किसानों को वर्तमान समय में आदानों को क्रय करने का समय है और प्रजाति का चयन कैसे करें, तो उसमें आपको ये देखना होगा कि कौन सी प्रजाति खेत के हिसाब से, हम जो है खेत के हिसाब से अपनी प्रजाति चयन करें। जैसा हमारा खेत है, यदि हम कम समय की जो है सोयाबीन की किस्मों का चयन करना चाहते हैं तो जे एस पंचानवे साठ और जे एस बीस चौंतीस ये कम समय की हैं जो अस्सी पचासी दिन में आ जाती हैं। बात करते हैं कि पचासी से पंचानवे दिन की कौन कौन सी किस्में हैं, जिसमें जे एस बीस उनतीस, जे एस बीस अंठानवे, जे एस बीस एक सौ सोलह, जे एस बीस चौरानवे, एन आर सी छियासी, आर वी एस दो हजार एक डैश चार, आर वी एस दो हजार एक डैश अठारह, इसके अलावा आर वी एस दो हजार ग्यारह डैश पैंतीस। अभी एक नई किस्म हाल ही में विकसित हुई है, अधिसूचना इसकी भी जारी होने वाली है, वह है जवाहर सोयाबीन दो हजार इक्कीस डैश बहत्तर सेवेंटी टू। यह भी बहुत अच्छी किस्म है, 95 डेज की किस्म है और जो है 25 से 30 कुंटल पैदावार प्रति हेक्टेयर देने में सक्षम है। तो आगामी दिनों में किसानों को उपलब्ध हो जाएगी। बात करते हैं अगर मूंग और उड़द की कौन कौन सी प्रजातियां उन्नत हैं और इनका बीज प्राप्त करने के किसान भाई प्रयास करें तो पीयू तीस, पीयू इकतीस, तेजा के नाम से आती है एक और प्रताप उड़द, आईपीयू टू डैश फोर्टी थ्री, इंदिरा उड़द प्रथम और आईपीयू चौरानवे डैश एक उत्तरा। ये सब जो है पीला मोज़ेक रोधी किस्में हैं, इनमें पीला मोज़ेक की बीमारी नहीं लगती। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप बीज उपचार नहीं करेंगे।
बीज उपचार अनिवार्य रूप से करेंगे और मूंग, उड़द और सोयाबीन की खेती में कीटनाशक का प्रयोग अनिवार्य रूप से करेंगे और कीटनाशक के रूप में आपको थायोमिथाक्साम या इमिडाक्लोप्रिड का प्रयोग करना बहुत आवश्यक है। यही दो दवाइयां हैं जो सफेद मक्खी से राहत देंगी और सफेद मक्खी के माध्यम से ही पीला मोज़ेक रोग फैलता है, वो उसका वाहक है। तो जब वाहक ही नहीं होगा तो वो उसका फैलाव नहीं होगा, तो इस पे ध्यान रखें।
ये बीच में हमारे किसान श्रोता भैया लाइन पे हैं।
हेलो,
स्वागत कर रहे हैं आपको हेलो किसानवाणी।
हाँ भैया राम राम, गुड्डन भैया बोल रहे हैं सागर से।
गुड्डन भैया को स्वागत है हेलो किसानवाणी कार्यक्रम में।
जी, हम जहाँ पूछ रहे हैं भैया कि उर्रा के कौन कौन सी उन्नत किस्में हैं अपने पास इस समय उपलब्ध हैं?
हाँ जी, माने
कैसे कि सोयाबीन की पैदावार अपन देख चुके हैं कि अब उतनी हो नहीं रही है, तो विकल्प के तौर पे उर्रा एक खेती अच्छी हो सकता है, तो ये उन्नत बीज और ये मैं खाद पूरा को का हिसाब किताब है, थोड़ा ये बारे में जानना चाहता हूँ।
हाँ हाँ बिल्कुल गुड्डन भैया, आपको उड़द की बोनी और उससे जुड़ी जो महत्वपूर्ण जानकारी है अपने स्टूडियो में पधारे डॉक्टर प्यासी जी दे रहे हैं, सुनो ध्यान से।
जी।
देखिए, बीज की उपलब्धता को सुनिश्चित करना ही जो है सर्वप्रथम। नवीन प्रजातियों की यदि हम बात करें और सबसे अच्छी प्रजाति की बात करें तो I P U two dash forty three, दो डैश तिरालीस इसका नाम है और ये बहुत अच्छी है। इसके अलावा उत्तरा, उत्तरा के नाम से जो है इसका नंबर है चौरानवे डैश वन, तो उत्तरा के नाम से है। तीसरी जो प्रजाति है इंदिरा उड़द प्रथम, इसके अलावा प्रताप उड़द एक, इसके अलावा देखिए जो भी बीज आपको उपलब्ध हो जाए आसानी से आप उसको प्राप्त करें। बीज उपचार बहुत महत्वपूर्ण है। बीज के पीछे भागने की जगह बीज उपचार अगर आप सही तरीके से करते हैं तो निश्चित रूप से यदि आपका अपना घर का बीज है तो आप उसका अंकुरण का परीक्षण कर लें और अगर सोयाबीन, मूंग, उड़द इन सब में सत्तर प्रतिशत अंकुरण आता है तो आप इसकी बोनी निश्चित रूप से करें। आप बाजार आधारित बीज प्राप्त करने का प्रयास ना करें। दूसरा, धान की अगर बात करें तो पचासी प्रतिशत धान और मक्के में पचासी से नब्बे प्रतिशत जो है अंकुरण होना अनिवार्य है।
जी निश्चित रूप से गुड्डन भैया तक बहुत अच्छी जानकारी प्राप्त भई।
हेलो,
स्वागत है भैया कार्यक्रम हेलो किसानवाणी में आपको।
नाम रमाकांत यादव, सेवारा सेवारी।
हाँ, सेवारा सेवारी से रमाकांत भैया बोल रहे, किसानी से जुड़ी क्या समस्या ले आए हो?
किसानी की पूछे कि अब की बार सोयाबीन बेने हैं कि नहीं?
चलो भैया, सामयिक प्रश्न है, ये समय को महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपको जानकारी प्राप्त हो रही है, डॉक्टर प्यासी जी दे रहे हैं, सुनो ध्यान से।
देखिए, यह इस पे निर्भर करेगा कि आपके पास बीज की उपलब्धता कैसी है। यदि आपके पास बीज की उपलब्धता सुनिश्चित है, निश्चित रूप से सभी तिलहनी फसलों के बहुत अच्छे जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो अभी कल ही भारत सरकार के द्वारा जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस को बढ़ाया गया है। मतलब ये है कि तिलहनी फसलों को सरकार जो है बढ़ावा दे रही है और चाहती है कि बड़े पैमाने पे हमारे किसान भाई जो है तिलहनी फसल का को लगाएं और अच्छा उससे उत्पादन प्राप्त करके उन्हें उपलब्ध कराएं।
तिलहनी फसलें लगाएं जी।
तो निश्चित रूप से आप सोयाबीन बोएं, सोयाबीन बहुत अच्छी फसल है और लेकिन बोने में इस बात का ध्यान रखें कि उसे जो है मेड़ एवं नाली पद्धति के माध्यम से बोएं और बहुत ज्यादा लंबी अवधि की फसल को बोने की जगह जो है पंचानवे दिन के अंदर की प्रजाति का चुनाव करें।
जी, निश्चित रूप से बहुत उपयोगी जानकारी भैया तक पहुंची। जो है तो आज को हेलो किसानवाणी कार्यक्रम। आज के अपने कार्यक्रम में हमने हमारे किसान श्रोता भैया हरों की इस समय की जो किसानी से जुड़ी समस्याएं हती, आगामी बोनी से जुड़ी जो जानकारी वे चाहते, वह जानकारी भी उन तक पहुंची। आज के अपने कार्यक्रम में डॉक्टर देवेंद्र प्यासी जी पधारे थे। आप वैज्ञानिक हैं क्षेत्रीय कृषि विज्ञान केंद्र सागर में। डॉक्टर साहब, आप हमारे स्टूडियो में पधारे, हमारे किसान श्रोता भैया हरों की समस्याओं के न केवल बहुत ही उम्दा और उपयोगी समाधान उन तक पहुंची, बल्कि इस समय की उपयोगी जानकारी भी आपने उन तक पहुंचाई। एक लाने आपको बहुत बहुत धन्यवाद।